हाँ जी, एक बार फटाफट से हम स्टार्टिंग से रिवाइज कर लेते हैं income tax में। हमारा चैप्टर था बेसिकली चैप्टर नंबर टू है, चैप्टर का नाम है residential status. Residential status में क्या बात करें हम, तो residential status के अंदर हम किसी भी पर्सन का दो residential status हो सकता है, या तो हो सकता है रेजिडेंट है या हो सकता है वो नॉन रेजिडेंट है। सर रेजिडेंट होने के लिए उसको दो कंडीशन में से कोई भी एक सेटिस्फाइड करना जरूरी है। जैसे अगर वो पर्सन इंडिया में एक सौ बयासी दिन रह ले लेता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, भैया आप तो हो गए रेजिडेंट। लेकिन अगर वो एक सौ बयासी वाला कंडीशन फुलफिल नहीं कर पाता तो हम चेक करते हैं उसका दूसरा कंडीशन। दूसरा कंडीशन कौन सा, बेसिक कंडीशन नंबर टू के पर्सन जो है अगर एक सौ बयासी दिन से बच जाता है तो उस पर हम लगाएंगे, अगर आप साठ दिन भी रह रहे हो ना इंडिया के अंदर और साथ के साथ पिछले चार सालों में कितने दिन, तीन सौ पैंसठ दिन, तब भी हम आपको बोलेंगे आप हो गए रेजिडेंट। लेकिन सर ये तीन सौ पैंसठ और साठ दिन के के एक्सेप्शन केस में एप्लीकेबल नहीं होता। यहाँ पे हमारे पास तीन एक्सेप्शन केसेस है। अगर आप इंडिया से बाहर जाते हो नौकरी करने के लिए तो आप पे कंडीशन नंबर टू नहीं लगेगा, आपके ऊपर लगेगा कंडीशन नंबर वन। अगर आप क्रू मेंबर हो, इंडियन शिप वगैरह पे काम करते हो, तब भी आपको जो है कंडीशन नंबर वन ही लगाया जाएगा, कंडीशन नंबर टू चेक नहीं करेंगे। ये अच्छी बात है, बेकार बात है? अच्छी बात है, क्योंकि वो क्या होगा, कहीं ना कहीं बच जाएगा टैक्स देने से, गवर्नमेंट ने रिलीफ दिया हुआ है। कंडीशन नंबर तीन, अगर आप इंडियन ओरिजिन हो तब भी आपके ऊपर कंडीशन नंबर वन लगेगा, कंडीशन टू नहीं लगेगा। लेकिन सर इंडियन ओरिजिन क्या होता है? इंडियन ओरिजिन जिसका खुद वो पर्सन या उसके दादा दादी या उसके नाना नानी या उसके मम्मी पापा अनडिवाइडेड इंडिया में बॉर्न हुए हैं तो उसे क्या कहेंगे, इंडियन ओरिजिन। अनडिवाइडेड इंडिया से क्या मतलब है सर, जो उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले, नाइनटीन फोर्टी सेवन से पहले जो इंडिया में बॉर्न हुए थे, यानी इंडिया और पाकिस्तान के बंटवारे से पहले की बात चल रही है, ठीक है। इंडियन ओरिजिन है, जैसे मैंने एग्जांपल लिया था कल्पना चावला जो कि इंडियन ओरिजिन थी, और इसके ऊपर एक्सेप्शन नंबर, ये भी एक्सेप्शन केस का ही पार्ट है, कंडीशन नंबर सिर्फ वन अप्लाई होगा लेकिन टू नहीं होगा। लेकिन इसके अंदर आ गया सर थोड़ा सा अमेंडमेंट, और अमेंडमेंट क्या आ गया सर इसके अंदर, अमेंडमेंट ये आ गया इसके अंदर कि सर आपके ऊपर कंडीशन नंबर टू भी अप्लाई हो सकता है इस वाले केसेस के अंदर। सर आपके ऊपर कंडीशन नंबर टू कब अप्लाई हो सकता है, अगर आपकी इनकम कितनी हो जाए, पंद्रह लाख रुपए से एक्सीड कर जाए। आप इंडियन ओरिजिन हो, ठीक है सर, आपके ऊपर कंडीशन वन लगेगा, टू नहीं लगेगा। लेकिन अगर आपकी इंडियन इनकम यानी फॉरेन इनकम को छोड़ के इंडियन इनकम जैसे ही 15 लाख से एक्सीड होगा तो इंडियन ओरिजिन पे हम दूसरा भी चेक करेंगे, लेकिन कुछ चेंजेस के साथ। सर क्या चेंजेस? जहां पे हम आपके साथ 60 दिनों का हिसाब करते थे वहां पे कितने दिन लेंगे हम? 120 डेज। बाकी पिछले चार सालों में आपका सेम रहेगा 365 दिन। अब इसके साथ साथ एक और केस था आपका कि कई बार कुछ पर्सन ऐसे हो सकते हैं जो कि कहीं भी रेजिडेंट है ही नहीं, कहीं नहीं है। यूएस में काम कर रहा है वहां भी रेजिडेंट नहीं, इंडिया में काम कर रहा है यहां भी रेजिडेंट नहीं। इंडियन गवर्नमेंट ने क्या देखा कि उसकी इनकम ना पंद्रह लाख रुपए से ज़्यादा है इंडिया से, तो इंडियन गवर्नमेंट क्या बोलेगा, भैया तुम कहीं तो टैक्स दे नहीं रहे, तो यहाँ पे भी इनकम कमा रहे हो तो आपको इंडिया में टैक्स देना पड़ेगा, आपका स्टेटस रेजिडेंट मान लिया जाएगा। मान लिया जाएगा मतलब डीम टू बी रेजिडेंट कहा जाएगा। आपका स्टेटस मान लेंगे रेजिडेंट और आपको टैक्स देना होगा। आपका ये सब नहीं चेक करेंगे एक सौ बयासी दिन साठ दिन, आप कहीं रेजिडेंट नहीं हुए तो भारत में आप हो सकते हैं, लेकिन उसके लिए कंडीशन आपकी इनकम कितनी होनी चाहिए, पंद्रह लाख से ज़्यादा। और कौन सी इनकम? इंडियन इनकम। ठीक है सर, इसके बाद हमने देखा था कि इंडिया का मतलब क्या है, पूरा जो इंडिया का पार्ट है वो तो इंडिया है ही है, लेकिन इंडिया के बाहर जो समुद्री एरिया है जो कि आपका सी लेवल है उससे 12 नॉटिकल माइल तक भी इंडिया का हिस्सा माना जाएगा। सर इसके साथ साथ एक नॉटिकल माइल में कितने किलोमीटर होते हैं? 1.8। एग्जाम में कभी पूछा नहीं गया है और ना ही पूछा जाएगा कि कितने किलोमीटर होते हैं, बस एक जनरल नॉलेज के लिए। ठीक है सर, आगे हमने क्या देखा, इसके साथ हमें अब एडिशनल कंडीशन भी चेक करना होगा। बेसिक कंडीशन तो एक सौ बयासी दिन और 60 दिन वाला था ही, अब आपका एडिशनल कंडीशन भी चेक करना होगा। एडिशनल कंडीशन में भी दो कंडीशन है, एक आपको दो बार रेजिडेंट होना पड़ेगा 10 सालों में, दूसरा 7 सालों में 730 दिन तक आपको इंडिया में रहना होगा। सर अब इसके अंदर अगर आप दोनों कंडीशन चेक करते हो तो आपको तीन तरीके के स्टेटस दिए जा सकते हैं। नंबर वन, या तो आप रेजिडेंट ऑर्डिनरी रेजिडेंट हो सकते हो। अगर आपको रेजिडेंट ऑर्डिनरी रेजिडेंट यानी सिंपली आर ओ आर कब कहेंगे, जब आप कोई भी एक बेसिक कंडीशन कंप्लीट कर देंगे और दोनों बोथ एडिशनल कंडीशन कंप्लीट करेंगे, तब आपको क्या स्टेटस दिया जाएगा, आर ओ आर का। लेकिन दूसरा क्या हो सकता है, आपका स्टेटस हो नॉन ऑर्डिनरी रेजिडेंट यानी एन ओ आर। आप एन ओ आर कब बनेंगे, आपने बेसिक कंडीशन तो कोई भी एक कंप्लीट किया, लेकिन या तो आपने एडिशनल कंडीशन एक ही कंप्लीट कर पाए या एडिशनल कंडीशन आपने किया ही नहीं, तब भी आपका स्टेटस क्या बन जाएगा, एन ओ आर। साथ के साथ अगर आपने बेसिक कंडीशन ही नहीं पूरा किया तो आप क्या बन सकते हो, एन आर। लेकिन यहाँ ध्यान रखना एक बात, जो मैंने बोला था कोई पर्सन कहीं दूसरी कंट्री में रेजिडेंट नहीं हुआ, लेकिन उससे की इनकम इंडिया से ज़्यादा है, पंद्रह लाख से ज़्यादा है, वो इंडिया में भी रेजिडेंट नहीं है, लेकिन उसकी इनकम क्या है पंद्रह लाख से, तो हम उसके ऊपर ये कोई रूल नहीं लगाने वाले। हम बोलेंगे भैया तुम तो हो आर ओ आर और तुम्हें टैक्स देना पड़ेगा। समझ में आई बात आपको? इसके साथ साथ कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी हमने देखे थे, करके ट्राई किए थे, जो आपके पास्ट एग्जाम के ही क्वेश्चन है जो आए हुए हैं आपके एग्जाम में। तो ये सारे के सारे हमारे क्या थे, कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चन और कुछ मैंने आपको होमवर्क में भी दिया था। ये था जितने भी हमने अभी तक बातें करी ना, ये residential status किसका है सर? ये है किसी इंडिविजुअल का। ये किसका था? इंडिविजुअल। अब हम बात करेंगे एच यू एफ। मैंने बताया था कि आपको residential status तीन लोगों का ही पढ़ा पढ़ाऊंगा मैं, वैसे तो सबका है, थोड़ा थोड़ा बताना है, मेन है इंडिविजुअल, एच यू एफ भी ना के बराबर मान लो एग्जाम में आता है, और कंपनी का भी ना के बराबर आता है। छोटी छोटी सी बातें हैं, इसलिए अगला हम देख लेते हैं, उसको खत्म।